हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको Dpharm 1st ईयर का सब्जेक्ट Pharmaceutics, जिसका चैप्टर नंबर 4 का पार्ट नंबर 6 पढ़ाएंगे। दोस्तों अगर आपने प्रीवियस वाले पार्ट नहीं देखे हैं तो पहले आप प्रीवियस वाले पार्ट को पढ़ लीजिए, उसके बाद इस पार्ट को पढ़िए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कर देना, अपने कॉलेज ग्रुप में भी वीडियो को शेयर कर देना। और अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है और स्क्रीन पर मेरा नंबर लिखा हुआ है, आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया करो और आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी, बट आपको वन नाइन्टी नाइन रुपये का पे करना होगा। तो दोस्तों बात करेंगे इसमें जो आपका है Silverson mixer, जिसको होमोजेनाइज़र भी कहा जाता है, तो दोस्तों इसके बारे में बात करेंगे, यानी इसका यूज़ भी मिक्सिंग के लिए किया जाता है। तो दोस्तों इसका प्रिंसिपल है, जो आपका Silverson mixer होता है ये शेयरिंग फोर्स पर वर्क करता है, और जो आपका टर्बुलेंस यानी टर्बुलेंस एक फोर्स होता है, ये टर्बुलेंस पर वर्क करता है। शेयरिंग फोर्स हो गया, टर्बुलेंस हो गया, इस पर ये वर्क करता है। तो दोस्तों अगर आपका मल्टीपल चॉइस वाला क्वेश्चन आता है कि जो आपका Silverson mixer होता है ये कौन से फोर्स पर वर्क करता है, तो आपको शेयरिंग फोर्स लिखना होगा, और जो आपका टर्बुलेंस फोर्स होता है उस पर ये वर्क करता है। और उसके बाद जो आपको हमने प्रीवियस वाले जो पढ़ाए हैं, यानी जो भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं उनका भी हम स्ट्रक्चर दिखाते हैं, और उसके बाद इसका भी हम आपको स्ट्रक्चर दिखाएंगे। इसका स्ट्रक्चर हमने टू टाइप से बनाया है। एक आपका जो Silverson mixer है, यानी देखिए इधर बना हुआ है लेफ्ट साइड में, ये आपका Silverson mixer ही है। और उसके बाद जो आपका राइट साइड में बना हुआ है, ये आपका भी, ये आपका एक प्रकार का Silverson mixer ही है, लेकिन ये आपके अंदर के पार्ट्स को हमने बनाकर दिखाया है कि जो आपका Silverson mixer होता है उसके अंदर पार्ट इस प्रकार से होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जो आपका लेफ्ट साइड में बना हुआ है, इसमें ऊपर की तरफ एक इलेक्ट्रिक मोटर होता है और एक शाफ्ट लगी होती है, यानी उ-, मोटर के पास से एक शाफ्ट लगी होती है नीचे तक, यानी जो इमल्सीफाइंग जो ए-, हेड होता है, क्योंकि जो आपका Silverson mixer होता है इसका यूज़ इमल्सन को बनाने के लिए किया जाता है, तो इसमें नीचे की तरफ इमल्सीफाइंग हेड लगा होता है। तो दोस्तों जो आपकी यानी इलेक्ट्रिक मोटर होता है और उसके बाद नीचे की तरफ होता है इमल्सीफाइंग हेड। तो दोस्तों वहाँ से लेकर नीचे तक जो शाफ्ट होती है, यानी एक लोहे की छड़ होती है वह लगी होती है, जिसको यानी जो आपका इमल्सीफाइंग हेड होता है उसको घुमाने का वर्क करती है वो। और उसके बाद यानी इसमें कई स्टैंड लगे होते हैं इसको रोकने के लिए। तो इसका वर्क किस प्रकार से होता है, देखिए दोस्तों ऊपर से मोटर को जब चलाया जाता है तो शाफ्ट घूमने लगती है, और जब शाफ्ट घूमेगी तो नीचे की तरफ जो इमल्सीफाइंग हेड होता है वह घूमने लगता है। और नीचे की तरफ जो इमल्सीफाइंग हेड होता है, जिस भी आपको यानी इमल्सन, जिस प्रकार का इमल्सन तैयार करना है, मिक्स करना है, जो भी आपको यानी मटेरियल को मिक्स करना है, उसके कंटेनर में इसको फीड कर दिया जाता है, डिप्ड कर दिया जाता है, यानी डुबा दिया जाता है। और उसके बाद ऊपर से मोटर को स्टार्ट कर दिया जाता है, फिर वो जो सॉफ्ट होती है वह घूमने लगती है और जो इमल्सिफाइंग जो हेड होता है नीचे की तरफ, ये मिक्स कर देता है प्रोडक्ट को। और इसके जो इमल्सिफाइंग हेड होता है नीचे की तरफ, इसके अंदर थ्री पार्ट्स होते हैं। देखिए ऊपर की तरफ मोटर से नीचे की तरफ छड़ आई है, उसके बाद इसमें सेंटर रोटेटिंग इसमें सॉफ्ट लगी होती है, बीच में एक सॉफ्ट लगी होती है और उसके बाद इसमें कुछ ब्लेड्स लगे होते हैं, ब्लेड्स तेज़ी से घूमते हैं। फिर इसके बाद इसमें बीच में जो बना हुआ है इसमें मटेरियल जाता है, मिक्स होता है, फिर उसके बाद नीचे की तरफ आता है और नीचे भी मिक्स होता रहता है, जो कंटेनर में इसको फीड किया जाता है। और उसके बाद आपका जो भी मटेरियल होगा वह मिक्स हो जाता है। तो ये इसका हो गया स्ट्रक्चर। अगर इसको आप एक बनाना चाहें तो एक भी बना सकते हैं, अगर आप इसको ओपन करके पूरा बनाना चाहें तो एग्ज़ाम में आप बना सकते हैं अगर आपके पास टाइम है। तो इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे, यानी निर्माण के बारे में बात करेंगे, फिर वर्किंग, यूज़ और एडवांटेज और डिसएडवांटेज। फिर आपका जो मिक्सिंग वाला टॉपिक है ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा और जो आपके सिलेबस में नेक्स्ट टॉपिक दिया होगा उसको हम जल्द से जल्द कंप्लीट कराएंगे। तो दोस्तों कंस्ट्रक्शन में क्या लिखा है, इसमें चार स्टैंड लगे होते हैं, यानी जो स्टैंड इसमें दिखाए गए हैं इसमें चार लगे होते हैं स्टैंड, जो इलेक्ट्रिक मोटर से जुड़े होते हैं। ये स्टैंड जो होते हैं एक इलेक्ट्रिक मोटर ऊपर लगा होता है उससे जुड़े हुए होते हैं। ये इमल्सीफाइंग हेड को मोटर से कनेक्ट करने का वर्क करते हैं। जो इमल्सीफाइंग हेड जो नीचे की तरफ लगा हुआ है उसको मोटर से कनेक्ट करने का वर्क ये आपके स्टैंड करते हैं। और इमल्सीफाइंग हेड के बीच में एक शाफ्ट लगी होती है, यानी शाफ्ट बीच में लगी होगी जिसका वर्क होता है रोटेशन का। जो इमल्सीफाइंग हेड लगा होता है उसको रोटेट करने में हेल्प करती है जो शाफ्ट होती है। तो दोस्तों ये इसका हो गया कंस्ट्रक्शन, निर्माण। इसके बारे में लिखना होता है कि आपको यानी इसमें मोटर लगा होता है, एक शाफ्ट लगी होती है, चार स्टैंड लगे होते हैं, इमल्सीफाइंग हेड लगा होता है, मोटर के द्वारा जो आपकी शाफ्ट लगी होती है फिर इमल्सीफाइंग हेड उसके द्वारा रोटेट होता है। उसके बाद जो भी यानी प्रोडक्ट की मिक्सिंग करनी होती है प्रोडक्ट मिक्स हो जाता है। फिर वर्किंग किस प्रकार से होती है, किस प्रकार से प्रोडक्ट को मिक्स करना है, तो इसमें लिखा है जिस भी आपको इमिसिबल जो लिक्विड होता है, जो मिक्स नहीं है, जो इमिसिबल लिक्विड को आपको मिक्स करना है उसे क्या करना है, कंटेनर में भर के उसमें Silverson mixer के हेड को पूरी तरीके से तरीके से डिप्ड कर देना है। यानी जो इमल्सीफाइंग हेड है उसको मिक्सर के अंदर डाल देना है, जिसको मिक्स करना है कंटेनर के अंदर डाल देना है और मोटर को ऑन कर देते हैं और टरबाइन के जो ब्लेड्स होते हैं वह बहुत तेज़ी से रोटेट होने लगते हैं। जब मोटर को ऑन करेंगे तो बहुत तेज़ी से इसके ब्लेड्स यानी रोटेट होने लगते हैं और एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है। यानी जो आपका यानी कंटेनर होता है उसके अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है और उसके बाद लिक्विड खींचकर ऊपर आ जाता है, ब्लेड के द्वारा मिक्सिंग होती रहती है। यानी जो भी लिक्विड होगा, यानी इसका यूज़ इमल्सन को तैयार करने के लिए किया जाता है ना, तो जो भी लिक्विड होगा वह देखिए हमने स्ट्रक्चर दिखाया तो सेकंड वाले पार्ट में आ जाता है जो भी लिक्विड होता है, और नीचे की तरफ जो भी यानी आपका मटेरियल होगा उसकी मिक्सिंग होती रहेगी और इसमें लिक्विड का इंटेक एंड एक्सपल्सन होता रहता है, यानी लिक्विड आता रहेगा, ऊपर की तरफ आएगा, फिर जाएगा, फिर नीचे फिर से यानी कंटेनर में मिक्स हो जाएगा, फिर से जो आपका लिक्विड है वह फिर ऊपर आएगा। तो इसका जो है इंटेक और एक्सपल्सन होता रहता है और जब तक लिक्विड पूरी तरीके से मिक्स नहीं हो जाता है, यानी जो भी लिक्विड होता है, जो भी मटेरियल होता है वह मिक्स नहीं हो जाता है, तब तक इस मशीन को चलाया जाता है। और इमिसिबल लिक्विड मिक्स होने के बाद हमें कंटेनर में प्राप्त हो जाता है और उसे बाहर निकाल लिया जाता है। तो यह इसकी होती है वर्किंग। और इसके यूज़ क्या होते हैं? इसका यूज़ एमल्सन की प्रिपरेशन में करते हैं। क्रीम को फाइन पार्टिकल साइज़ की होती हैं, जो आपकी फाइन पार्टिकल साइज़ की जो क्रीम्स होती हैं उसको बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है, जो आपका Silverson mixer होता है। और इसके एडवांटेज डिफरेंट साइज़ में अवेलेबल होते हैं, बड़े साइज़ में भी अवेलेबल होते हैं और छोटे साइज़ में भी ये अवेलेबल होते हैं। और ये बैच ऑपरेशन की तरह भी यूज़ किए जाते हैं, यानी बैच ऑपरेशन का मीन्स यानी जो भी यानी आपको प्रोडक्ट को मिक्स करना है, यानी बैच वाइज मिक्स करना है, यानी कोई भी सब्सटेंस हो गया या कुछ भी हो गया, यानी आप फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में देखे होंगे उसमें अलग-अलग साइज़ के अलग-अलग Silverson mixer होते हैं, उनको बेच के हिसाब से यानी यूज़ किया जाता है। और डिसएडवांटेज क्या हो गए, इसमें मैश कभी-कभी बड़े पोर के कारण ब्लॉक हो जाते हैं, यानी जो इसके यानी इमल्सीफाइंग हेड होता है उसके अंदर मैश प्रेजेंट होते हैं, यानी राउंड करने के लिए, यानी जो ये घूमता है ना जो आपका Silverson mixer, इसके अंदर छोटे-छोटे होल्स भी होते हैं जिनसे लिक्विड आपका इधर से उधर जाता है। तो दोस्तों उसके अंदर जो मैश होते हैं तो ब्लॉक हो जाते हैं कभी-कभी, तो यह इसका होता है डिसएडवांटेज। और डिसएडवांटेज इसका ये भी हो गया कि इसको साफ़ करना बहुत कठिन होता है क्योंकि इसको ओपन करना पड़ता है पूरा, तो उसके बाद जो है इसको यानी इसकी सफाई की जाती है, क्लीनिंग की जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से इसका हो गया डिसएडवांटेज। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।